हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ विश हुआ तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि अगर मायक्रोसॉफ्ट एक्सल में होरिजन्टल स्क्रोल बार या वर्टिकल स्क्रोल बार नहीं दिख रहा है या नहीं शो कर रहा है तो इस प्रोब्लम को हम कैसे ठीक करेंगे आज का यह वीडियो है सवाल के जवाब में मायक्रोसॉफ्ट एक्सल पर इससे पहले भी कही सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक में कवर कर चुका हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस का लिंक दिया हुआ है वहां से जाकर आप वीडियो देख सकते हैं चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो सबसे पहले में आपको दिखा देता हुए देखिए राइट साइड में आपको कोई स्क्रोल बार नहीं दिखेगा और नीचे जो है इस पर क्लिक कर दीजे तो राइट साइड में आपको कई सार आप्शन मिलेंगे यहां से इसको स्क्रॉल करिए और हमको जाना है डिस्प्ले ऑप्शन पॉर दिस वर्क बुक अब यहां पर शो होरिजंटल स्क्रोल बार पर चेकमाक लगाई है और नीचे से ओके पर क्लिक करते ही आप देखेंगे कि होरिजंटल वर्टिकल दोनों ही स्क्रोल बार आ गया यह देखिए यह आपका वर्ट स्क्रोल बार आगे ठीक है